mk education चैनल में आपका स्वागत है। हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटेस्ट खबरें व आदेश। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को कर ले सेलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
साथियों को मेरा नमस्कार। mk education चैनल में आपका स्वागत है। आइए साथियों, आज हम अंग्रेजी के कुछ लेटर्स को देखेंगे जो किन परिस्थितियों में साइलेंट हो जाते हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। सर्वप्रथम हम देख रहे हैं लेटर दिया गया है के, और यह कब साइलेंट हो जाता है, किन परिस्थितियों में होता है। तो आइए हम इसे देखते हैं। किसी भी स्पेलिंग में अगर के के बाद एन आता है और उसके बाद कोई वॉवल जैसे ए ई आई ओ यू, अगर ये पांच वॉवल में से कोई भी एक वॉवल आता हो तो वहाँ ज़्यादातर के का उच्चारण नहीं किया जाता है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, जैसे के एन, इसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे आई आया है तो आई जो है वो वावल है, तो अगर इसका हम उच्चारण अगर करें तो इसे हम नाइट पढ़ते हैं। यहाँ पे के जो है वो साइलेंट हो जाता है। इसी प्रकार के एन ओ, तो यहाँ पे ओ जो है वॉवल है, तो इसका उच्चारण अगर हम करें तो यहाँ पे के साइलेंट लेटर हो जाएगा और ये हो जाएगा नो। इसी प्रकार के एन आई एफ ई, यहाँ पे हम देख रहे हैं एन के बाद आई आया है, तो इसे हम अगर पढ़ेंगे तो यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा के और इसे हम नाइफ पढ़ेंगे। इसी प्रकार के एन ओ हम देख रहे हैं एन के बाद ओ आया है। इन चारों परिस्थिति में अगर हम देखें तो एन के बाद यहाँ पे वावल आ रहा है और ये साइलेंट यहाँ पे के हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नॉलेज। अब हम दूसरी परिस्थिति देखते हैं एस लेटर के साथ। एस कहाँ साइलेंट होता है? अगर किसी स्पेलिंग में एस दो लेटर आई और एल के बीच में अगर आता है तो वहाँ पर एस का उच्चारण नहीं किया जाता है। हमें दो लेटर देखना है, आई और एल। अब इसके एग्जाम्पल दिए गए हैं जैसे आई एस एल, अब यहाँ पे आई और एल के बीच में एस आया है, इसे हम अलाइन पढ़ लेंगे, एस यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा। इसी प्रकार I S L E T, तो हम इसे अगर यहाँ पे एस को अगर साइलेंट कर दें कर दें तो यह हो जाएगा आईलेट। इसी प्रकार आई एस एल, यहाँ पे इन दोनों के बीच में एस आया है तो इसे हम साइलेंट कर देंगे तो ये हो जाएगा आइल। तो यहाँ पे हमने एस के भी लेटर को समझा कि किन परिस्थितियों में एस साइलेंट होता है। तीसरे नंबर में हम देख रहे हैं बी। बी लेटर कहाँ साइलेंट होगा? अगर किसी वर्ड में बी एम के बाद आता हो तो बी साइलेंट होता है। इसके भी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे हम देख रहे हैं बी ओ एम बी, तो एम के बाद क्या आ रहा है यहाँ पे? बी आ रहा है। और नियम में भी कहा गया है कि अगर एम के बाद अगर बी आ रहा है तो बी जो है वो साइलेंट हो जाता है। जैसे ये हो जाएगा बॉम्ब, फिर ये हो जाएगा, यहाँ पे हम देख रहे हैं सी ओ एम बी, तो ये हो जाएगा कॉम, और यहाँ पे T H U M B, तो यहाँ पे भी बी जो है साइलेंट हो जाएगा, एम के बाद आ रहा है तो ये हो जाएगा थम। अगर किसी वर्ड में बी टी के पहले आता है तो वहाँ भी बी साइलेंट होता है। तो टी के पहले अगर बी आ रहा है, जैसे डी ई बी टी, तो टी के पहले बी आ रहा है तो ये इसे हम साइलेंट अगर पढ़ें तो बी को तो ये हो जाएगा डेट। फिर dough D O U B T, तो हम देख रहे हैं टी के पहले क्या आ रहा है, बी आ रहा है, तो इसे अगर हम साइलेंट लेटर यहाँ पे बी को हटा देंगे तो ये हो जाएगा डाउट। इसी प्रकार D E B T O R, तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं टी के पहले बी आ रहा है तो बी यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा और ये हो जाएगा डेटर। इसी प्रकार देख रहे हैं साथियों, चौथे नंबर की परिस्थिति भी हम देख रहे हैं, जैसे लेटर दिया गया है डब्लू। अब यह कहाँ पे साइलेंट होता है? किसी वर्ड के शुरुआत में अगर डब्लू के बाद आर आता है, कोई वर्ड अगर शुरू हो रहा है और उसके तुरंत बाद आर आता है तो वहाँ पे डब्लू का उच्चारण नहीं किया जाता है। अब जैसे हम देख रहे हैं डब्लू दिया है और इसके बाद तुरंत में आर आया है, तो आर यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा और हम इसका जब उच्चारण करेंगे तो ये राइट हो जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे डब्लू के बाद आर आया है, अगर इसका हम लेटर साइलेंट लेटर आर को हटा दें तो हम इसे रॉन्ग पढ़ेंगे। और यहाँ पे डब्लू के बाद आर आया है तो ये हो जाएगा, साइलेंट लेटर को हटा देंगे आर को तो ये हो जाएगा रिस्ट। अगर किसी स्पेलिंग की शुरुआत डब्लू एच ओ से होती है तो सामान्यतः वहाँ डब्लू साइलेंट होता है। अब हम देख रहे हैं पांचवी परिस्थिति दी गई है, एच कहाँ साइलेंट होता है। अगर किसी स्पेलिंग में एच किसी vowel A E I O U के पहले आता है, अगर एच जो है इन वॉवल्स के पहले आता है तो वहाँ पर एच का उच्चारण नहीं किया जाता है। इसके भी एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे हम देख रहे हैं ओ के पहले एच आया है, इसी प्रकार यू या ओ के पहले एच आया है, फिर ओ के पहले एच आया है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं वॉवल्स के पहले जो है एच आ रहा है तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ऑनेस्ट पढ़ा जाएगा इसे। इसी प्रकार एच यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा, ये और हो जाएगा और ये हो जाएगा ऑनर। ज़्यादातर स्पेलिंग में डब्लू के तुरंत बाद एच का उच्चारण नहीं होता है। अब जैसे हम देख रहे हैं वाई, what, when, where. इस तरह साथियों आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण लेटर्स जो अंग्रेजी के साइलेंट लेटर कहलाते हैं इनको हमने सीखा। आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए mk education चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताइए। धन्यवाद।